दोस्तो जब भी हम कोई नई चीज लेना चाहते हैं तो पुराने सामान को, पुराने गैजेट्स को हमको बेचना होता है और इसी के लिए काम आते हैं कैशिफाई और फॉनकैस जैसी एप्लिकेशन आज किस वीडियो में इन दोनों एप, इन दोनों प्लैटफॉर्म का यानि कैशिफाई और फॉनकैस दोनों का कमपेरीजन करेंगे और मैं आपको step by step बताऊंगा कि कौन सा आपके लिए ज़्यादा best है किस पर आपको अपने स्मार्टफॉन को या अपने गैजेट को बेचना चाहिए वीडियो पर बने रहे हैं मैं हूं हमन हुसाईन और आप देख रहे हैं Tech Helper हुसाईन चैनल इससे तरह के और informative वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें घंटी का बटन जरूर दबा दें तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Cashify की इंस्टॉल करने के बाद open पर किलिक करेंगे Cashify का logo आएगा cell phone पर किलिक करेंगे यहां से अपना brand जो है वह हम select करेंगे Vivo का है V3 है हमारी और V21E हमारा model है वो भी हम यहाँ पर select कर लेंगे खिराज आएगा variant के लिए हम अपना variant select कर लेंगे उसके बाद get exact value पर किलिक करेंगे यह सारी ही चीजे हमारी जो है वो चल रही है हमारा जो brand है वो warranty के अंडर नहीं है हम नौ पर किलिक करेंगे बाकि सारी ही चीजे है आप यहाँ पर जो देख रहे हैं broken वगरा तो नहीं है आपका smartphone वो आप select कर लेंगे हमारा नहीं है हम continue करेंगे उसके बाद सारी ही चीजे properly working में है हमारी चाहे fingerprint हो चाहे Wi-Fi हो speaker हो कोई भी चीज में हमारा fault नहीं है अगर आपके में कोई fault है वो आप यहाँ पर select कर लेंगे वरना हम यहां continue पर किलिक करेंगे हमारे smartphone के साथ original charger है और इसके साथ box है जिसके साथ same IMEI number भी है आप यहाँ continue पर किलिक करेंगे उसके बाद हमारी exact value आ जाएगी आप यहाँ पर देख सकते है Vivo V21E 5G 8GB 128GB और यह बिल्कुल live है आप यहाँ पर time भी देख सकते है 9,800 रुपिया cashify देता है आपके smartphone के लेकिन अगर इसको हम compare करें अब phone cache से तो हम यहाँ पर आएंगे और यहाँ से इसको अटा कर phone cache को install कर लेंगे उपन करेंगे Vivo V21E 5G 8GB 128GB gate up to 13,896 रुपे हम यहाँ get caught पर किलिक करेंगे यहाँ पर हमारी चीज़ों को यह scan करेगा wifi सही है आप यहाँ से यह screen test इस तरह से जो हैं आप यहाँ पर कर सकते हैं हमने यहाँ पर complete कर लिया है screen test अब speaker को यह check करेगा 351 और उसके बाद हमारा speaker भी पूरी तरह से सही है फिर यहाँ पर आ जाएगा हमारा health score और आप यहाँ नेश्ट पर click कर देंगे नेश्ट पर click करने के बाद आपकी physical condition कैसी है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कोई scratch तो नहीं है आपके mobile phone में dots तो नहीं है screen में कोई problem तो नहीं है कहीं से आपको mobile phone damage तो नहीं है वो आप यहाँ पर select करेंगे और आपके साथ ऐसी कोई condition है वरना आप यहाँ नेश्ट पर click कर देंगे हमारे mobile phone के साथ क्या-क्या है वो चीज़े आप mention करेंगे हमारे साथ सारी ही चीज़े हैं age के अगर बात करें तो 10 महीने से भी ज्यादा पुराना हमारा यह स्मार्ट फोन है हम यहाँ select करेंगे और फिर यहाँ नेश्ट पर click करेंगे और यहाँ पर हमारा जो यांतरा का एसोड प्राइज आया है वो आया है 10,129 रुपे हम यहाँ sale पर click करेंगे और उसके बाद आप यहाँ से इसका order कर सकते हैं इस वीडियो में मैंने आपको complete बताया है कि phone cash app से अगर आप order देते हैं अपने mobile phone को sale करते हैं और cashify से sale करते हैं तो कहाँ पर आपको ज़्यादा benefit है cashify पर अगर आपको sale करते हैं तो वहाँ पर आपको कम price देखने को मिलेगा अपने odd smartphone का और वही phone cash पर अगर आप sale करते हैं तो वहाँ पर आपको एक अच्छा price देखने को मिलेगा जो इस वीडियो में आपको बताया है यह Vivo का V21E smartphone है 5G, RGB, 128GB cashify इसके दे रहा है 9,800 रुपे और वही phone cash दे रहा है 10,129 रुपे यह तो सिर्फ एक smartphone की बात है अगर इसके अलावा आपके पास कोई और smartphone है और आप उसको भी compare करेंगे एक दूसरे से यानि cashify और phone cash से तो दोनों में आपको phone cash से ही ज़्यादा amount मिलेगा ज़्यादा price दिखेने को मिलेगा अपने smartphone का तो मैं आपको recommend करूँगा कि अगर आपको बेचना ही है तो फिर आप phone cash पे बेचें लेकिन phone cash एप की availability हर जगा अभी नहीं है कहीं पर ऐसा है जहाँ पे phone cash use नहीं हो पाएगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं को और नई वीडियो के साथ अब तक के लिए जए हैं